हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी कुशल मंगल होंगे, अच्छे से होंगे। परमपिता परमात्मा से हम आपके अच्छे स्वस्थ व सुखद जीवन की कामना करते हैं। दोस्तों, जिस औषधि के विषय में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, वह बहुत ही रामबाण औषधि है। उस औषधि के फायदे जानकर विज्ञान जगत भी हैरानी में पड़ गया था। दोस्तों, उस औषधि का नाम है कासनी के फूल। जी हाँ दोस्तों, कासनी के फूल। कासनी के फूलों के फायदे के विषय में बताने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। साथियों, शुरू करते हैं। कासनी के फूल। कासनी के फूल आपको अनेकों स्थानों पर देखने को मिल जाएंगे। यह एक फुलवारी नुमा पौधा होता है, परंतु आप इसके गुणों के विषय में नहीं जानते, इसके गुणों से चिर परिचित नहीं होते, इसलिए आप इसे एक साधारण फुलवारी के रूप में जानकर छोड़ देते हो। मेरे बताए अनुसार यदि आपको कहीं भी कासनी के फूल देखने को मिले तो उन्हें छोड़ना मत, तुरंत प्रभाव से ले लेना, क्योंकि ये आपके लिए रामबाण औषधि का कार्य करते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि किन व्यक्तियों के लिए कासनी के फूल रामबाण होते हैं। जिन व्यक्तियों को शारीरिक थकान रहती है, मानसिक थकान रहती है और इंद्रिय शक्ति काम नहीं करती है, वैवाहिक जीवन सुखी नहीं चल रहा है, यदि ऐसे व्यक्ति कासनी के फूलों को शहद के साथ और एक गिलास गाय का दूध लेकर उसका सेवन करते हैं तो मेरे बताए अनुसार यदि वो इस प्रकार से सेवन करेंगे तो वह अपने शारीरिक थकान को दूर कर सकते हैं, इंद्रिय शक्ति को पुनः प्राप्त कर सकते हैं तथा रातों रात अपनी इस प्रक्रिया को अपना सकते हैं और अपने वैवाहिक जीवन को सुखी व समृद्ध बना सकते हैं। यह उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करती है। धन्यवाद साथियों, यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।